दोस्तों, हमास और इजराइल के बीच जंग अभी भी जारी है। फिलिस्तीन और इजराइल के समर्थन में अलग अलग देश आ रहे हैं, मगर ऐसा लग रहा है कि फिलिस्तीन का समर्थन करने वाले देशों की संख्या इजराइल पर भारी पड़ सकती है। इससे पहले सत्तावन मुस्लिम देशों वाले संगठन ओआईसी ने फिलिस्तीन का समर्थन करने के लिए बैठक की है, ऐसा कहा गया कि आपातकालीन बैठक बुलाई है। अभी भी कहा जा रहा है कि आपातकालीन बैठक फिर से बुलाने की बात कही गई है। अब ये बैठक अरब लीग ने की है। इस बैठक में इजराइल का विरोध किया गया है, कहा क्या गया है और इस संगठन में कितने देश शामिल हैं, सब कुछ इस खबर में मैं आपको बताऊंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं द VPN TV. हमास और इजराइल का समर्थन करने वाले देशों की संख्या बढ़ती चली जा रही है, लेकिन इस मामले में फिलिस्तीन आगे नजर आ रहा है क्योंकि उसका समर्थन करने वाले देशों की संख्या कहीं ज्यादा है। पहले सत्तावन देश और अब 22 देश। जी हां, अरब लीग जो कि 22 देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, इस लीग ने मिस्र के कायरो में एक बैठक की है जो कि आपातकालीन बैठक थी। इस बैठक में इजराइल के कदम का विरोध किया गया है क्योंकि इजराइल ने गाजा पट्टी में जरूरी चीजों में कटौती करने का ऐलान किया है। अरब लीग ने इजराइल से अपने अंतर्राष्ट्रीय दायित्वों को पूरा करने और दो देश यानी टू स्टेट समाधान पर बातचीत करके वापस लौटने का आग्रह किया है। इससे पहले सऊदी अरब ने बैठक की थी। दोस्तों, इस बैठक में सऊदी किंग सलमान और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, इन दोनों ने फिलिस्तीन, जॉर्डन और मिस्र के राष्ट्रपति समेत दूसरे प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय नेताओं से बात की थी। बैठक में अरब लीग के सदस्य देशों के विदेशी मंत्रियों ने इजराइल और हमास के बीच जारी युद्ध पर चर्चा की। इस दौरान मंत्रियों ने इजराइल से गाजा की पूरी नाकाबंदी हटाने की मांग की थी कि जिस तरह से नाकाबंदी की गई है वो ना किया जाए। अरब लीग ने इजराइल से गाजा को बिजली आपूर्ति और पानी में कटौती करने के फैसले पर फिर से विचार करने का रिक्वेस्ट किया है लगातार। सऊदी अरब ने इसको लेकर ब्रिटेन और कनाडा से भी बात की है दोस्तों। तो कुल मिलाकर देखिए, अगर बात की जाए फिलिस्तीन की, तो गाजा पट्टी में जिस तरह से इजराइल ने हमला किया और इजराइल अभी भी जिस तरह से गाजा पट्टी पर लगातार हमले कर रहा है, वहां के लोगों का कहना है शायद आज से पहले इतने हमले गाजा पर नहीं हुए, आज से पहले तो नहीं हुए। ऊपर से सबसे बड़ी बात यह है कि एक तरफ हमला किया जा रहा है तो दूसरी तरफ वहां जो लोग मारे जा रहे हैं उन तक कोई जरूरी सुविधा पहुंचाने का जरिया इजराइल ने नहीं छोड़ा है दोस्तों। यही कारण है कि इस वक्त इजराइल को पुनर्विचार करने के लिए कहा जा रहा है, क्योंकि एक तो जरिया नहीं छोड़ा, दूसरे देश उन तक मदद नहीं पहुंचा सकते। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है यहां पर कि Israel ने बिजली से लेकर पानी तक में कटौती कर दी है। गाजा पट्टी में कहीं ना कहीं गाजा लगने वाला एरिया है Israel से, और गाजा पट्टी में उसकी तरफ से जो भी कुछ अभी तक मिल रहा था वहां के लोगों को, उस पर कटौती करने की बात कही गई है। तो कहीं ना कहीं वो Israel, माफ कीजिएगा, गाजा पट्टी के लोगों पर इस तरीके से अत्याचार करके हो सकता है उनकी बात को दबाने की कोशिश कर रहा हो या उन तक मदद पहुंचाना ना संभव हो पाए ताकि गाजा से लोगों का, देशों का संपर्क टूट जाए, ये भी एक वजह हो सकती है। दोस्तों, आपको ये जानकारी होगी कि Israel और हमास के बीच ये जो युद्ध इस वक्त चल रहा है, इसमें सबसे ज्यादा नुकसान अगर किसी का हुआ है तो वो फिलिस्तीन का हुआ है, क्योंकि फिलिस्तीन अभी ही सिर्फ युद्ध से नहीं गुजर रहा है, इससे पहले भी फिलिस्तीन पर एक के बाद एक हमले Israel की तरफ से किए जा रहे थे। वहां की जो सेना थी, इजरायली सेना, वो फिलिस्तीनियों को अभी तक प्रताड़ित करती आई है। इतनी जमीन फिलिस्तीनियों की उसने हड़प ली। उसके बाद अब Israel पर जब हमला हो रहा है तो Israel को ऐसा लग रहा है कि उसके लोग मारे जा रहे हैं, वहां जो नागरिक हैं उसको हमास के जितने, जिसे वो आतंकी करार देता है, हमास के आतंकी उसके मुताबिक उन लोगों ने इजरायली लोगों के, इजरायली नागरिकों के सर काट दिए, इजरायली बच्चों को ले गए, बंधक बना दिया, उनकी हत्या कर दी। इस तरीके के आरोप Israel की तरफ से लगाए गए हैं और वही आरोप अमेरिका से लेकर बाकी देश जो कि Israel का समर्थन कर रहे हैं वो उन आरोपों को दोहरा रहे हैं। कई रिपोर्ट्स ऐसा कहती भी है दोस्तों कि Israel ने जो आरोप लगाया है वो सरासर झूठ है, उसमें कोई सच्चाई नहीं है। दूसरी तरफ Israel की तरफ से जो कहा जा रहा है, Israel का कहना है कि ऐसा शायद उसने पहली बार देखा हो कि हमास ने उसके पूरे नागरिकों के साथ इतना गंदा सलूक किया है, शायद आज से पहले ऐसा सलूक नहीं हुआ। तो जाहिर है ये जो युद्ध है ये बढ़ता चला जा रहा है, इसमें बहुत सी चीजें ऐसी है दोस्तों जिस पर विश्वास कर पाना आपके लिए हानिकारक होगा। इसलिए आपसे बार-बार विनती है इस बात की कि अगर कोई चीज आप देखते हैं इस युद्ध के दौरान तो तब तक उस पर विश्वास ना करें जब तक आपको उससे जुड़ा एक महत्वपूर्ण तथ्य ना मिल जाए। दोस्तों फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आप इस खबर पर क्या सोचते हैं, आपकी इस पर क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।